नालंदा विश्वविद्यालय को जलाने और वहां के मॉन्क्स का नरसंहार करने के बाद Baktyar khilji की नजर थी तिब्बत पर। तिब्बत पर आक्रमण करने के लिए उसने आसाम के राजा पृथु सिंह से मदद मांगी, लेकिन पृथु सिंह तिब्बत पर आक्रमण करना नहीं चाहते थे। इसी बात पर Baktyar khilji को बहुत ज्यादा गुस्सा आया और साल 1206 में उसने आसाम पर आक्रमण कर दिया। Baktyar khilji की सेना को सिर्फ जमीन में लड़ने का अनुभव था, वहीं आसामी सेना को जमीन और पानी दोनों में लड़ने का अनुभव था। इसी अनुभव के कमी के कारण Baktyar khilji की सेना बुरी तरह से हार रही थी। खिलजी के सिपाही या तो ब्रह्मपुत्र के घड़ियालों के द्वारा खा लिए गए या फिर आसामियों के द्वारा मार दिए गए। खिलजी की सेना पर आसामियों ने जरा भी रहम नहीं दिखाया और पंद्रह हजार की सेना में चौदह हजार आठ सौ के करीब सैनिक उन्होंने मार दिए और Baktyar khilji अपने करीब 200 सैनिकों के साथ वहां से जान बचाकर भाग गया।